हम इसमें पढ़ानमंत्री बीपी सिंग के हवेली में हैं, जिसे हवेली तो नहीं कहा जा सकता क्योंकि पूरी हवेली तो उन्होंने दान कर दी थी और कुछ भी आधी हवेली उन्होंने लारबादो शाजत्री जी को दान कर दी थी इनके पूरोजों ने लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि ये आठवे नंबर पर प्रधानमंत्री बने थे और उसके बाद से अब क्या परिवर्तन हुआ है आज तो बापू की चर्खे के साथ लोग फोटो खिचवा करके वाइरल करवाते हैं और कहते हैं कि हम गाधी जी के जो है चर्खा अंदोलन के बड़े हिमायती हैं लेकिन यहाँ देखा जा सकता है किस तरीके से आज भी कुछ लोग उनकी हवेली में चर्खे से सूत काते हुए दिख जाएंगे और पुरा सूत कातने का यहाँ पर ताम जाम है मसीने हैं और हमारे साथ बड़ेश पतकार हैं मैं आप से भी जानना चाहूँगा सराप का नाम क्या था एक बार प्रस दीन द्याल दिवेदी जी है और सीनियर पतकार है और निस्पच पतकारता के लिए यहाँ पर बड़े जाने जाते हैं हमने आपका सयोग भी लिया कि कुछ यहाँ की स्टूरियों को आप तक ले आएं सारी बताईए कि यह जो हवीली है इसे किस रूब में परिभासित करेंगे आईये चलते रही है इसमें जहां आप खड़े हैं वह भारत के दूसरे प्रधान मन्तरि है हो आठोऑ प्रधान मन्तरी का मकान है आधा आगे का पौरसन सरगी विश्णात पताप सिंग्जी का है पीछे का आधा पक्रशन सरगी ला लालभादु शास्त्री की कर्मस्थली भी है। बावजुद इसके इहत करगा उद्योग। लालभादु शास्त्री के धर्म पत्मी स्वर्गी लेलता सास्त्री निया सपना देखते हुए बनवाया था। कि मांड़ा चेत्र की कमस्कुन तीन-चार सो निराश्रित महिला हैं जो विद्वा हैं निराश्रित हैं गरीब हैं वो इसमें ना उपरी करेंगे। विद्वादु शाज़ती थी तब यह सोंच होती थी उन जब तक और रही तब चलता रहा तीन-साड़ह थीन-साड़ह महिला यहां काम करती थी उनके बाद राजनेतिक वर्चस उनके पुत्रों का बढ़ा हैं मगर एदिन बद्दर हालत पहुंशता गया हालत यह है कि साल से कई बार इस पर खवरे मैंने भी शापा बेक्तिकत रूप से प्रदेश सरकाय का इपनेट मंत्री से दाट नाच सिंग जी से बारता हुई है हाज का लोग के मंत्री बनने के बाद हो यहां आए उन्होंने यह कहा कि वहिए इसको में बहुत जल्दी पुनर जीवित कर जाओंगा और जाने के बार लगभग एक साल बीद गया भी तक फिर दुबारा आया नहीं तो एक पुनर जीवित हुआ है हालत है मसीनों का दिखे हैं मैं दिखाना चाहूंगा कि मसीन आप देख सकते हैं मसीने हमें फंक्सनल तो लग रही है लेकिन कारे इस पर नहीं होता है इस तरीके से जाले भी लगे हुए है हलांकि मसीने तो नहीं दिख रही है मसीने नहीं है अभी शुरू नहीं हो पाया है ठीक ढंग से ना तो लोगों को रुद्धार मिल पाया है जहां साड़े 300 लोगों को इसमें 300 लोग दिया सलाय उद्योग में काम करते थे एक समय हर भरा रहता था आप समय अच्छा सो लोग यहां जब काम करते रहे होगे कितना अच्छा लगता रहा होगा अच्छा बताई विसनात प्रताब जी के हवेली को इस तरीके से कुट्री द्योग में लोगों को रोजगार देने के लिए उपयोग किया गया ऐसा नमूना कहीं आ हाजपा राष्ट्री परांगता है अनियरशाषती जी का अंग्रेज करा प्रांगता है इनके परिवार के आप के विधायक है दिली में कि हिसके बावजूद यहां का ख़ालब देख रहें सामने हैं भी था जा हैं आप क्या मानते हैं कि यह जो आज कल आधुनिक दोर में फोटो खिचवा करके सोचल मीडिया पर वाइरल किया जाता है और लोग कहते हैं कि हम गाधी जी के साथ फोटो खिचवा रहे हैं उनको कुछ इससे सीख लेनी चाहिए बिल्कुल सीख लेनी चाहिए यहां एक समय स्थानिया है कि खादी बंता था भीकता था आज स्थाल है इनकाला लगास्यास्त्री उद्यों और में लगाते हैं तो मिशनाने पोटो नीचे लूंचल रहा है उंके अस्थानी लोग है यह आस पास के गाहँं के हैं ठाहिए भरारी के गिरधर क्लिए है नौरत बिजली ने क्या है ध्यित ठीटा काती है । यानिन सरकारों को इसपर जरूर ध्यान देना चाहिए सबुसे यह आपके अगण महले आगर काम करेगी तो अपना परिवार चला लेगी रहा का किराया नहीं देना मी कान अपना मिANG अपना है कि यहां के ब्योस्थापक आप हैं आप से बात करें अच्छा पूंजी के अभाव में कुछ देख रहे कि जो हमारे अजिक्यारी लोग हैं इसलिए प्रभावित हो रहा है नहीं अच्छी द्रंग से चलेगा इसा नहीं की नहीं चलेगा और काम करने वाले भी मांडा चेत्र में काफी लोग हैं चाहते भी हैं काम करने के लिए लेकिन हम काम ही नहीं दे पा रहे हैं चाहते भी हैं लेकि चुकि अधिक्यारियों का सही सहयोग नहीं होने के कारण तो कि हमारी सब्स्लाइब तो हमिंटि जो है एक Coinbam ही कहा जा सकता है जिसके वजह से काम नहीं हो पा रहा है और और शेडी कॉन है वर तो देखते नहीं समंधिरी मारीम चल तदा ल है कि सहीडते हैं तो अभी हमारे स्वास्त प्र यूर्ट प्रडेश के उनके सहयोग से कुछ अंदान खादी ग्रामोद्योग आयोग ने हमको 10 लाख दिया है जिसके वज़े से हमाई ने काम चालू किया लूम भी चल रहा है सिधार नर्सिंग के सहयोग से खादी ग्रामोद्योग ने हमको ग्रांट दिया था 9,90 लाख मिला है और जिसमें दस चर्खे और तीन लूम दिये थे कुछ मटेरियल भी दिये थे उसे काम चल रहा है और प्रयाज कर रहे हैं कि हम आगे अच्छा चलाएं लेकिन कुछ अच्छी धंग से देख रहें नहोंने के कारण चल पाना ही जहा है आप इसी गाउं के रणे वाले हैं नहीं हम तो यहां से दूर बिदॉली गाउं है चार किलो मेटर दूर पर वहां से आते हैं अच्छे अब बताब प्रताब सिंग का गहर है हवेली है आप लोगों को कैसी अनभूती होती है बहुत अच्छा लगता है सर उनका सहरो काफी मिला है ओ हमारे संस्था के मेंबर रहे हैं कोन मेंबर रहे हैं मानी बेपी सिंग ने इस सरुमें संस्थापक मेंबर है उसी समय इन्होंने कोठी का एक चोथाई हिस्टा आं दिया था और उस एक वाल खादी ग्रमोंद्यों के लिए सेवा निकेतन के लिए दिया है जिसमें आज कार चल रहा है और इसका एग्रेम इसलिए उनका अच्छान स्थायोग मिला है उनके तरफ से कोई कमी नहीं है कमी अगर करते हैं तो हम सतह कर रहे हैं जो काम नहीं कर पा रहे हैं आप देख सकते हैं ऐसे थे विस्टाथ प्रताप सिंग आम जनता के लिए उन्होंने अपनी हवेली के हिस्से को भी दान कर दि हैं लागो करोडों का बझट जो है खत्म हो जाता है और लोग वे रुजगार ही रह जाते हैं और यह पुरा हवेली है यहां पर लगभग 2004 मसीने लगा या सकती है 600 मसीने लगा या सकती है है हजारों लोग buyer मिल सकता है लेकिन एक काम नहीं हो पा रहा है एक स्थाओ स आस देली से भरक इंडिया के लिए अख्रेस किस्ट मोहन पाने के लिए सब्सक्राइब करिए घंती दवाईए और सबसे पहले खबरें पाईए लाइक और सेयर करना न पूले